केदार क्षेत्र में 5 शैव पीठ आते हैं। इनमें से एकेश्वर महादेव के बारे में हम पहले जानकारी दे चुके हैं। अन्य 4 शैव पीठ हैं ताड़केश्वर महादेव, बिन्देश्वर महादेव, क्यूंकालेश्वर महादेव और किल्किलेश्वर महादेव। इनमें से आज हम आपको ले चलते हैं ताड़केश्वर महादेव के दर्शन करवाने के लिए। पौड़ी गढ़वाल जिले के जयहरी खाल विकास खंड में चखुलिया खाल गांव के पास स्थित है ताड़केश्वर महादेव का मंदिर। यह लैन्सडाउन से 38 किलोमीटर, कोटद्वार से 70 किलोमीटर और रिखणी खाल से 26 किलोमीटर की दूरी पर 1800 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। महाकवि कालिदास ने रघुवंश महाकाव्य में Tadkeshwar धाम का वर्णन किया है। रामायण और पुराणों में भी Tadkeshwar धाम का जिक्र है। यहाँ भगवान शिव का मंदिर है। देवदार, बांज, बुरांश और काफल के पेड़ों के बीच स्थित ताड़केश्वर महादेव सदियों से लोगों की आस्था का केंद्र रहा है, जहां शिवरात्रि पर विशेष पूजा अर्चना होती है। शिवरात्रि के दिन यहां बड़ा मेला लगता है। यहां देखकर लगता है कि प्रकृति भी पूरी तरह से भगवान शिव पर मोहित है और इसलिए यह प्रकृति प्रेमियों के लिए भी आदर्श स्थल है। ताड़केश्वर महादेव क्षेत्र को योग और साधना के लिए उत्तम स्थल माना जाता है। ताड़केश्वर महादेव इस क्षेत्र के कई गांवों के कुलदेवता भी हैं। ताड़केश्वर महादेव को लेकर दो पौराणिक कथाएं प्रचलित हैं। एक कथा के अनुसार ताड़कासुर का वध करने के बाद भगवान शिव यहाँ विश्राम करने के लिए पहुंचे थे। सूर्य की ताप से बचाने के लिए तब मां पार्वती ने यहाँ देवदार के 7 वृक्ष लगाए थे। एक कथा के अनुसार मां पार्वती ने स्वयं देवदार के वृक्षों का रूप धारण कर लिया था। मंदिर प्रांगण में अब भी देवदार के गगनचुंबी वृक्ष हैं। दूसरी पौराणिक कथा में कुछ अलग तरह का वर्णन है। इस कथा के अनुसार ताड़केश्वर की भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें अमरत्व का वरदान दे दिया। इसमें एक शर्त थी कि केवल भगवान शिव का पुत्र ही उनका वध कर पाएगा। ताड़केश्वर ने शर्त पर आधारित यह वरदान स्वीकार कर लिया।
इसके बाद हालांकि ताड़केश्वर के तेवर बदल गए। ताड़केश्वर ने निर्दोष लोगों और साधुओं को मारना शुरू कर दिया और पूरे क्षेत्र में अशांति फैला दी। ऐसे में सभी संत भगवान शिव की शरण में पहुंचे। भगवान शिव ने पार्वती से विवाह किया और फिर कार्तिकेय का जन्म हुआ। कार्तिकेय ने ताड़केश्वर को मार दिया, लेकिन जब वह अंतिम सांसें ले रहा था तब उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। ताड़केश्वर ने भगवान शिव का ध्यान किया और उनसे माफी मांगी। भोले शंकर फिर से पसीज गए। ताड़केश्वर ने जहां कभी तपस्या की थी वहां पर स्थित मंदिर का नामकरण ताड़केश्वर के नाम पर कर दिया और उन्हें वरदान दिया कि कलयुग में लोग उनकी ताड़केश्वर महादेव के नाम से पूजा करेंगे। इस स्थान को अब ताड़केश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। कहते हैं कि ताड़केश्वर महादेव ने अपने भक्तों के सपनों में आकर कहा था कि यह मंदिर उनका आवास है और देवदार का यह सुंदर वन उनका बगीचा है। यह भी कहा जाता है कि एक विशेष जाति के लोगों का यहाँ आना वर्जित है। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार एक समय इस क्षेत्र में इस जाति का दबदबा था जो लोगों पर अत्याचार करते थे। भगवान ताड़केश्वर ने जब इसका विरोध किया तो इस जाति के लोगों ने उन्हें युद्ध के लिए ललकारा। इस युद्ध में उस जाति ने धूर्तता से जीत हासिल कर ली। इसके बाद ताड़केश्वर ने इस स्थान पर भगवान शिव की पूजा की थी। जब उन्हें वरदान मिला तो उन्होंने इस जाति के लोगों से बदला लिया था। कहते हैं कि यही वजह है कि उक्त जाति के लोग यहाँ पूजा के लिए नहीं आते हैं। इस मंदिर में सरसों का तेल भी नहीं चढ़ाया जाता है। ताड़केश्वर महादेव मंदिर में पहले शिवलिंग था, लेकिन अब यहाँ पर भगवान शिव की मूर्ति है जिसमें वह तांडव करते हुए दिखाए गए हैं। कहा जाता है कि जहाँ शिवलिंग था वहाँ कुछ साल पहले भगवान शिव की यह मूर्ति मिली थी। शिवलिंग अब भी मंदिर प्रांगण में है। यहाँ पर लोटे रखे हुए हैं जिनसे भक्तगण शिवलिंग में पानी चढ़ाते हैं। यह पानी मंदिर परिसर में स्थित कुंड का है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसे मां लक्ष्मी ने बनाया था।
मंदिर में जटाधारी नारियल और तिल का तेल चढ़ाया जाता है। नारियल की जटा मंदिर के प्रांगण में ही निकालनी होती है। इसके लिए यहाँ पर पूरी व्यवस्था की गई है। वहाँ पर नारियल पानी चढ़ाने के बाद आधा नारियल मंदिर में अर्पित किया जाता है और बाकी हिस्सा भक्तगण प्रसाद के रूप में अपने साथ ले जाते हैं। मुख्य मंदिर के करीब एक अन्य मंदिर है जो माँ भगवती यानी माँ पार्वती का है। मंदिर परिसर में ही हवन कुंड है जहाँ हर समय अग्नि प्रज्वलित रहती है। यहाँ भक्तगण धूप अर्पित करते हैं। ताड़केश्वर मंदिर में लोग अपनी मुरादें लेकर आते हैं और मान्यता है कि जिसकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है वह मंदिर में घंटी चढ़ाता है। यहाँ अब तक हजारों घंटियाँ चढ़ाई गई हैं। प्रवेश द्वार से लेकर मंदिर और फिर निकास मार्ग पर दोनों तरफ इन घंटियों को देखा जा सकता है। शादी और बच्चे के जन्म के बाद भी यहाँ घंटी चढ़ाई जाती है। मंदिर के पास में ही आश्रम और धर्मशाला है जहाँ खान पान की भी व्यवस्था है।
ओम जय शिव ओंकारा, प्रभु हर शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा अर्धांगी धारा।
केदार क्षेत्र के अन्य शैव पीठ की तरह ताड़केश्वर महादेव में भी स्थानीय निवासी पहले अनाज को भगवान शिव को अर्पित करते हैं। यहाँ पर हर साल भंडारे का भी आयोजन किया जाता है। ताड़केश्वर मंदिर समिति यहाँ सारी व्यवस्था करती है। Tadkeshwar mahadev मंदिर से लगभग 1 किलोमीटर दूर सड़क मार्ग है। यहाँ पर गाड़ियों के पार्किंग की अच्छी व्यवस्था है, जहाँ से मंदिर के लिए प्रसाद खरीदा जा सकता है। यहाँ से आसानी से उतराई के रास्ते मंदिर तक पहुँचा जा सकता है। दिल्ली से ताड़केश्वर की दूरी 281 किलोमीटर और देहरादून से 187 किलोमीटर है। दिल्ली और देहरादून दोनों स्थानों से कोटद्वार होते हुए ताड़केश्वर पहुंचा जा सकता है। कोटद्वार मोटर और रेल मार्ग से जुड़ा है। यहाँ सबसे करीबी हवाई अड्डा जॉली ग्रांट है, जो ताड़केश्वर से लगभग 180 किलोमीटर दूर है।
पौड़ी और सतपुली होते हुए लैन्सडाउन के रास्ते ताड़केश्वर जाया जा सकता है। लैन्सडाउन से डेरिया खाल होते हुए सड़क ताड़केश्वर तक जाती है। सड़क के दोनों तरफ चीड़, बांज और काफल के वृक्ष यात्रा को सुगत बनाते हैं। Tadkeshwar धाम की यात्रा का सबसे उपयुक्त समय मार्च से अगस्त तक है। गर्मियों के समय मंदिर सुबह 5 बजे से शाम 7 बजे तक, जबकि सर्दियों में सुबह 6:30 से शाम 5 बजे तक खुला रहता है। बोलो ताड़केश्वर महादेव की। उम्मीद है कि आपने घसेरी के साथ ताड़केश्वर महादेव के दर्शन करने का भरपूर आनंद लिया होगा। घसेरी का प्रयास उत्तराखंड से जुड़ी तमाम जानकारियां आप तक पहुंचाने का है। उम्मीद है कि आपने उत्तराखंड को समर्पित यह चैनल अब तक सब्सक्राइब कर लिया होगा। हर हर।